हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर हो चुका है और एक न्यू वैकेंसी का अपडेट्स के साथ। आज का जो हमारा जो वैकेंसी का जो अपडेट्स निकल कर रहा है NBCC INDIA LIMITED से निकल कर रहा है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कंपनी है, काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे रिक्वायरमेंट निकल गया है। मैं आपको पूरा फुल इन्फॉर्मेशन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और अप्लाई करने का प्रोसेस इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस तरह का latest technical job notification, technical latest study material और interview tips आपका भाई आपके लिए इस चैनल में अपडेट्स करता रहता है। तभी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का बात कर लेते हैं। इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। आप कोई भी स्टेट से तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों कैंडिडेट के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकला हुआ है। यहाँ पे दोनों ही कैंडिडेट इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहेंगे। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का बात कर लेते हैं। इसमें डिप्लोमा और बीटेक कैंडिडेट इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहेंगे। अगर आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किए तो टेलीग्राम चैनल को भी वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए, मैं वहाँ पे भी अपडेट्स करता रहता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सक रहे हैं, NBCC INDIA LIMITED का मैं ऑफिशियल वेबसाइट में हूँ और ये जो पीडीएफ को जो अब, अब जो पब्लिश किया गया है 15 तारीख को इसको पब्लिश किया गया है और आपको यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे करंट वैकेंसी में देखने को मिल जाएगा। अभी जो इसका जो वैकेंसी निकला हुआ है जूनियर इंजीनियर सिविल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे 60 पोस्ट निकला हुआ है। जो अभी जूनियर इंजीनियर जो सिविल वाले जो हैं उनके लिए अभी काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे वैकेंसी निकल के है। जो टोटल यहाँ पे 60 वैकेंसी यहाँ पे रखा गया है। यहाँ पे एज लिमिट का बात कर लेते हैं, यहाँ पे 28 ईयर रखा गया है। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का बात कर लेते हैं तो उनके पास फुल ईयर डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग से और 60% उनका एग्रीगेट रहना चाहिए। यहाँ पे एसेंशियल एक्सपीरियंस में देख सकते हैं, यहाँ पे एक्सपीरियंस कोई भी मेंशन नहीं किया गया, यानी कि जीरो फ्रेशर कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगा जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल का। टोटल वैकेंसी का बात करें तो यहाँ पर उनके लिए 20 वैकेंसी रखा गया है और यहाँ पे एज क्राइटेरिया का बात करें तो 28 ईयर जो ये तो जनरल कैंडिडेट के लिए रखा गया है, एस सी एस टी कैंडिडेट को यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। क्वालिफिकेशन का बात करें तो full time diploma electrical engineering से होना चाहिए और एग्रीगेट जो मार्क 60% रहना चाहिए। यहाँ पे भी एक्सपीरियंस कोई भी मेंशन नहीं किया गया, फ्रेशर कैंडिडेट को अप्लाई कर सकते हैं। इनका जो जूनियर इंजीनियर सिविल और इलेक्ट्रिकल वाले का जो सैलरी रहेगा सत्ताईस हज़ार दो सौ दो सौ से स्टार्ट होगा और उनको जो ग्रेड प्रोवाइड किया जाएगा एस थ्री ग्रेड प्रोवाइड किया जाएगा। स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए यहाँ पे जो वैकेंसी निकला हुआ है डिप्यूटी मैनेजर सिविल, जो उनको जो प्रोवाइड किया जाएगा grade E four grade provide किया जाएगा और उनका जो पे स्केल स्टार्ट होगा 70,000 से लेकर 2 लाख तक उनका जो पे स्केल जो सैलरी पैकेज रहेगा। लेकिन यहाँ पे उनको एक्सपीरियंस मेंशन किया गया है, उनके पास फुल टाइम क्वालिफिकेशन में देखेंगे तो फुल टाइम जो उनका सिविल इंजीनियरिंग होना चाहिए डिग्री, बीटेक कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। और एक्सपीरियंस देखा जाए टोटल वहाँ पे उनका जो 9 ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है।
अप्लाई करने का प्रोसीजर का बात करेंगे तो आप जैसे ही जो उनका यहाँ पे देखिए ऑफिशियल वेबसाइट का जो यहाँ पे दिया गया है W W dot N B C C India dot in, आप जैसे ही इसका ऑफिशियल वेबसाइट में विजिट करेंगे तो वहाँ पे उनका करियर का जो ऑप्शन दिखेगा वहाँ पे आप जाके इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप डायरेक्ट जाके अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का डेट बात करेंगे तो यहाँ पे 15 मार्च से ऑनलाइन डेट स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट जो रखा गया है 14 अप्रैल को यहाँ पे लास्ट डेट रखा गया है। अप्लाई करने के टाइम आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट का जरूरत पड़ सकता है यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, अगर आप S C S T candidate है तो आपको S C S T O B C certificate यहाँ पे आपको जरूरत पड़ेगा। आपका जो एज प्रूफ के लिए यहाँ पे टेंथ सर्टिफिकेट, मैट्रिक सर्टिफिकेट जरूरत पड़ेगा और एसेंशियल जो आपका जो क्वालिफिकेशन और मार्कशीट, जैसे कि अगर आप डिप्लोमा कैंडिडेट होगे तो आपका डिप्लोमा कैंडिडेट का और बीटेक रहेगा तो बीटेक कैंडिडेट का यहाँ पे मार्कशीट भी आपको जरूरत पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे बीटेक कैंडिडेट के लिए एक्सपीरियंस मांगा गया है, एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए वहाँ पे उनका जो experience certificate last three month of salary slip यहाँ पे ज़रूरत पड़ सकता है। अगर आप कोई भी इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन देते हैं तो आपका एप्लीकेशन को यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा, यहाँ पे जो लिखा गया है। एप्लीकेशन फ़ीस का बात करें तो यहाँ पे जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे पाँच सौ रुपये का यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस रखा गया है और S C S T candidate के लिए यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं रखा गया है। सिलेक्शन, सिलेक्शन प्रोसीजर का बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो जूनियर इंजीनियर सिविल और electrical कैंडिडेट है, इन दोनों का यहाँ पे रिटन टेस्ट किया जाएगा और 100% यहाँ पे उनका रिटन टेस्ट लिया जाएगा। और डिप्टी मैनेजर जो यहाँ पे जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए निकला हुआ उनका कोई भी यहाँ पे रिटन टेस्ट नहीं लिया जाएगा, ओनली उनका पर्सनल इंटरव्यू के थ्रू से ही उनका यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर होगा। तो चलिए अभी इसको अप्लाई कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे उनका जो ऑफिशियल यहाँ पे उनका जो वेबसाइट आपको देखने को मिल जाएगा। आपको क्या करना है, अपना मोबाइल का जो क्रोम ब्राउजर में इसको कॉपी करके वहाँ पे पेस्ट करके आपको सर्च कर लेना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं NBCC INDIA LIMITED का मैं ऑफिशियल वेबसाइट में हूँ। जैसे आप इस ऑफिशियल वेबसाइट में आएंगे आपको एक ह्यूमन रिसर्च का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप डायरेक्ट जाके इन जितना भी पोस्ट निकला है उसका अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप ह्यूमन रिसर्च पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक करियर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको क्या करना है, करियर का ऑप्शन के ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे आप करियर का ऑप्शन के ऊपर में क्लिक करेंगे यहाँ पे जो पहले ही आपको career at the rate N B C C देखने को मिल जाएगा। आपको क्या करना है, उसके ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे आप उसके ऊपर में क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। जो यहाँ पे अभी इसका जो करंट वैकेंसी जो निकला हुआ है वो आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आप देखिए requirement for the junior engineer का पोस्ट देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको अप्लाई करने का भी यहाँ पे लिंक देखने को मिल जाएगा। सिविल कैंडिडेट है तो यहाँ पे आपको सिविल कैंडिडेट और electrical कैंडिडेट यहाँ पे इसको फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। और जो, अ, डी जी एम पोस्ट में जो अप्लाई करेंगे जो बीटेक कैंडिडेट एक्सपीरियंस वाले हैं वो नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो वहाँ पे मैं आपको पहले वाले पे क्लिक करता हूँ। जैसे आप पहले वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का यहाँ पे दिखाएगा आपको। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा लॉगिन और रजिस्टर, दोनों आपको देखने को मिल जाएगा। आपको क्या करना है, रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। जैसे आप रजिस्टर में क्लिक करेंगे यहाँ पे न्यू रजिस्टर का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको इसको फिल कर देना है। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी यहाँ पे आपको दे देना है और यहाँ पे आपको पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद यहाँ पे आपको जो आपका मोबाइल नंबर देके यहाँ पे जो यहाँ पे नीचे में जो रजिस्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको नीचे में रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका आईडी पासवर्ड क्रिएट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट टाइम आपको क्या करना है, लॉगिन करके आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ मेरा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपको फिर भी कोई डाउट्स है तो मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। Thank you.